तो दोस्तो आज हम अपनी इस वीडियो में एक्सपेक्टेट कोश्चन डिसकस करेंगे आपके SSC MTS 2021 एक्जाम के लिए तो अभी तक जितने भी shifts हो चुकी हैं उनके pattern पे based जो आपकी आने वाली shifts हैं उनके लिए जो expected questions हो सकते हैं आज हम उनको इस वीडियो में discuss करेंगे अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को like करें शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें तो चलिए वीड आर्टिकल्स को अच्छी तरीके से तैयार कर लें तो GST Council जो होती है यह कौन से आर्टिकल के अंडर आती है तो आप सबको पता होगा Article 279A जो होता है यह एक आर्टिकल रहेगा जिसके अंडर GST Council को add किया गया था अब यह जो आर्टिकल्स होते हैं आप इनको याद रख सक सेपरेट वीडियो मिलेगी आपको आर्टिकल्स की अगला कोशन देखते हैं रिकेर्स इस रिलेटेड टू विच पार्ट ऑफ दी बॉड़ी विटामिन से रिलेटेड कोशन मन गया कि रिकेर्स जो बिमारी होती है यह कौन से पार्ट को एफेक्ट करती है अब यह विटाम पड़ता है रिकेर्स पिमारी की वज़े से विटामिन डी की कमी की वज़े से माता प्रसाद वस दी गवर्नर ऑफ विच स्टेट हू रिसेंटली डाइट तो आपसे कोशन पूछा गया था फॉर्मर गवर्नर से रिलेटेड तो माता प्रसाद जो है यह जनवरी 2021 में इनकी प्रदेश तो अरुनाचल प्रदेश जो स्टेट है यहां के गवर्नर थे एक्स गवर्नर थे माता प्रसाद जिनका हाली में निदन हो गया है वाट इस ओटन थुल्लई ओटन थुल्लई जो है यह क्या चीज होती है आपसे यह पूछा गया था तो आपको पता होगा जो हमारी डांस की सेपरेट वीडियो है उसमें हमने डिसकस करा था कि ओटन थुल्लई जो होता है यह एक साउथ इंडियन डांस स्टाइल होता है त किस पार्ट पर effect होता है ये question पूछा गया था और दूसरा question पूछा गया है आपसे कि water soluble vitamin कौन से होते हैं तो आपको पता होगा BC vitamin B और vitamin C ये दो vitamins होते हैं जो कि water soluble vitamin होते हैं और अगर आपसे ये पूछा जाए कि fat soluble vitamin कौन से होते हैं तो आपको याद रखना है कीडा KEDA कीडा जो होता है KEDA जो vitamin होते हैं ये fat soluble vitamins होते हैं अब दोस्तों अगले question पर बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते है most important रहे गई है 2000 questions की एक e-book है जो कि हमारे द्वारा launch करी गई है ये सिर्फ आपको 99 rupees में provide कराई जारी है इस पर आपको flat 67% off मिल रहा है ये important इसलिए रहेगा क्योंकि इस e-book से direct आपको 7-8 question आपके हर एक shift में पूछे जा रहे हैं क्योंकि इस e-book में आपको 500 science के questions पर लेंगे 500 static GKK और 500 रहेगा current affair 2020 का जो current affair पूछा जा रहा है आपसे वो 2020 का ही पूछा जा रहा है या फिर January, February और March जो starting के 3 मंत है March तक का आपसे current affair पूछा जा रहा है तो इसलिए ये current affair important रहेगा और 500 questions रहेंगे basic general knowledge के तो ये सब जो questions है ये most important questions हैं और direct आपसे exam में 7-8 questions आपको मिल रहे हैं अगर आप interested हो तो इसका link आपको description में मिलेगा आप इसको ज़रूर buy करें 100% आपको इससे मदद मिलेगी अगला question देखते हैं हमारा who among the following is not a president of India तो आपसे question पूछा गया था आपको 4 option दिये गए थे जिसमें कि 3 जो थे वो president रहें गे इंडिया के और जो चौत है थे वो president नहीं थे उसमें जो आपका चौता option था वो था आपका इंद्रकुमार गुजराल इंद्रकुमार गुजराल जो है ये कभी भी भारत के president नहीं रहे हैं Them के अलावा बाकी जो तीन options थे वो तीनों president रह चुके हैं इंडिया के National Girl Child Day is observed on तो National Girl Child Day जो होता है कौन सी date को observe किया जाता है तो days के उपर भी लगातार question पूछे जा रहा है हमारा answer हो जाएगा 24 जनवरी हर साल 24 जनवरी को observe किया जाता है National Girl Child Day के रूप में जो days होते हैं इसके उपर भी separate video रहेगी जो कि आपको channel पे मिल जाएगी बाकी जितने भी static gk के topics होते हैं सबकी आपको separate video मिलेगी 145 plus topics हैं जो कि हमने cover करे हैं playlist रहेगी all static gk topic के नाम से link आपको इसका description में मिल जाएगा which disease is caused by the parasite तो records की भी पूची गई थी और यहाँ पर जो disease होती है उससे भी related आप से question पूचा गया कि parasite से related कौन सी disease होती है तो science से काफी question पूचे गए हैं तो parasite जो होती है इससे disease होती है malaria malaria जो है यह disease रहेगी जो की cause होती है parasite की वज़े से इसकी पूरी एक list होती है की कौन कौन सी disease parasite से होती है कौन सी virus से होती है कौन सी bacteria से होती है तो आप उसको एक बार पढ़ सकते हैं उससे related आपको सारे question आपके cover हो जाएंगे which book is written by Krishna Dev Rai Krishna Dev Rai के दोवारा कौन सी book लिखी गई थी तो आपको option में दिया गया होगा अमुक्तिया मल्यादा ये जो book है ये लिखी गई है इसके writer रहेंगे Krishna Dev Rai Who is the chairman of telecommunication consultant India private limited तो telecommunication consultant India private limited जो company रहेगी इसके current time में chairman कौन है ये question आपसे पूछा गया था तो संजीब कुमार जो है ये current time में chairman रहेंगे telecommunication consulting India private limited के Who gave the planetary motion तो आपको पता होगा planetary motion जो है इसमें तीन rule होते हैं तीन चीरे दी गई थी planetary motion से related तो वो तीनों किसके दौरा दी गई थी तो कैपलर जो है इनके दौरा ही planetary motion जो है वो दिया गया था पूरा तो इसलिए कैपलर जो है वो आपका correct answer हो जाएगा Sokal Lake is in which state और union territory तो Sokal Lake जो है ये इंडिया की कौन सी state या फिर union territory में है तो आपका answer हो जाएगा लद्दाग जो की current time में union territory है इंडिया की इंडिया में current time में 28 states हैं और 8 union territories हैं जो की state और union territories हैं उसकी separate video भी आपको channel पे अभी कली provide कराई गई है Name the first woman who hosted the flag of India तो भारत का flag host करने वाली पहली महिला कौन थी तो आपका answer हो जाएगा Madame Bikaji Kama Madame Bikaji Kama जो है जर्मनी में इन्होंने इंडिया का जो flag वो host किया था और ये भारत की पहली महिला है जिनके दुआरा इंडिया का flag host किया गया था What is the number of electrons in the outermost shell of halogen तो halogen जो होते हैं उनकी जो भारी layer होती है outermost जो shell होता है उनका उसमें कितने electrons present होते हैं तो आपको पता होगा 7 electrons होते हैं जो की present होते हैं आपके halogen के outermost shell में यह आपको बता होगा basic question है unity of statue related question तो unity of statue से related आपसे question पूछा गया था तो आपको पता होगा सरदार बल्लबाही पटेल जो हैं उनको dedicated एक statue बनाया गया है जो की रहे गए unity of statue जिसकी 83 मीटर के around उसकी height रहती है और यह कहाँ पे located है तो गुजरात में located है किसके द्वारा inaugurate किया गया था तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इसको inaugurate किया गया था अगर और कोई question आपसे unity of statue से related पूछा गया था तो आप हमको comment box में type करके बता सकते हैं बाकी जो हमने detail बताई है अगर उससे ही related है तो आप उसमें भी बता सकते हैं तो यह question था unity of statue से आपसे कोई related question है इसके अलावा आपसे question यह भी पूछा गया था कि चिनामन जो होता है एक term होता है किस चीज़ से related होता है या फिर कौन सा sport रहेगा जिससे चिनामन जो word होता है यह related होता है तो इसमें जो आपका answer था वो आपका answer था cricket cricket जो होता है एक उससे word related होता है term related होती है चिनामन जो कि आपसे पूछी गई थी और unity of statue से related हमको एक student के द्वारा बताया गया है कि यह पूछा गया था कि प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कितनी trains हैं जो कि flag करी थी unity of statue के लिए तो इसमें आपका answer था 8 train 8 train जो हैं यह flag करी गई थी प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा तो दोस्तों यह सब questions है जो कि हमको मिल पाए है आपके exam से related इसके अलावा बाकी एक e-book रहेगी 2000 questions की और एक e-book रहेगी आपकी current affair 2021 की current affair वाली जो e-book है वो आपको 29 रुपीज में मिल रही है और 2000 questions की जो e-book है यह आपको मिल रही है 99 रुपीज में तो आप इन दोनों e-books को buy कर सकते हैं काफी ज़्यादा helpful रहेंगी आपके exams के लिए और दोनों ही जो e-book रहेंगी इनसे आपके direct exam में question पूछे जा रहे है इसके अलावा एक playlist रहेगी हमारी जो की most important रहेगी 150 के around उसमें आपको static gk के topic cover कराई गये हैं जिसमें की current affair का static gk भी cover किया गया है तो आप उसको देख सकते हैं उसमें काफी सारी videos हैं उससे साथ से art question आपको easily आपके exam में देखने को मिल जाएंगे तो आप इनको ज़रूर follow करें इससे आप अच्छे marks score कर सकते हैं अपने exams में धन्यवाद दोस्तों